Yes people, done with your break. आप लोगों का ब्रेक हो गया, ब्रेक के बाद वापस से आपका स्वागत है। अब एक चीज समझना, हम कुछ छोटी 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 प्यारी सी नन्ही मुन्नी सेक्शंस पढ़ते हैं। चार सेक्शन है, सिमिलर सिमिलर सेक्शन है और चारों सेक्शन बहुत ही प्यारी है, नन्ही मुन्नी सी सेक्शन है जो हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहली सेक्शन हम पढ़ते हैं that is section 139 4A करके, और 4A is related to the return of trust. Trust का मतलब होता है यहां पे ट्रस्ट। ट्रस्ट मीन्स तूने मेरा ट्रस्ट तोड़ दिया, वो वाला ट्रस्ट नहीं। यहां ट्रस्ट का मतलब होता है एनजीओ, जो एनजीओज होते हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन आप बोल दो, इसका पूरा टॉपिक है चैरिटेबल एंड रिलीजियस ट्रस्ट। तो ट्रस्ट की बात करते हैं हम। अब एक बात समझना, रिटर्न ऑफ ट्रस्ट क्वेश्चन ही आता है, ट्रस्ट को रिटर्न फाइल करना है या नहीं 139(1 के हिसाब से। हुआ क्या, एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लो बालाजी ट्रस्ट है, तिरुपति बालाजी। बालाजी ट्रस्ट की इस साल में जो इनकम है ना वो 2000 करोड़ है और वो पूरी इनकम एग्जेम्प्ट हो जाती है अंडर सेक्शन 11 एंड 12 करके दो सेक्शन होती है। और 11 12 में मान लो 2000 करोड़ है, वो पूरा एग्जेम्प्ट हो गया। तो यहां पे इसका जो जीटीआई आया, ग्रॉस टोटल इनकम या नेट टैक्सेबल इनकम, वो तो नील आ गया। अब आप बताएंगे मुझे, क्या 139(1 के हिसाब से ट्रस्ट को रिटर्न फाइल करना है क्या? नहीं करना, क्योंकि 139(1 के हिसाब से रिटर्न हमको तभी फाइल करना पड़ता था जब आपका gross total income basic exemption से ज्यादा था, या तो ग्रॉस टोटल इनकम नील आ गया, और gross total income basic exemption से ज्यादा नहीं है और ये कंपनी पार्टनरशिप फर्म नहीं है। तो भैया एक बात बताओ, 139(1 के हिसाब से तो इनको रिटर्न फाइल करना ही नहीं है। तो इसके लिए लॉ मेकर्स ने क्या डाला, एक नई सेक्शन डाली 139(4A। और 139(4A में इन्होंने ये बोला कि अगर कोई भी ट्रस्ट है जिसका इनकम बिफोर क्लेमिंग एग्जेम्पशन, ये एग्जेम्पशन लेने से पहले, मींस ये जो एग्जेम्पशन है, ये एग्जेम्पशन लेने से पहले ये वाला जो इनकम है, ये अगर बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो उस केस में ट्रस्ट को अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। तो लॉ मेकर्स ने इसलिए फोर ए डाली। फोर ए डालने के पीछे का औचित्य क्या है, रीजन क्या है, जरूरत क्या है? जरूरत यह है कि भैया ये जो नहीं तो क्या होगा, ट्रस्ट को रिटर्न ही फाइल नहीं करना पड़ेगा। तो अब इन्होंने क्या लॉ में डाला कि 11-12 का एग्जेम्पशन लेने से पहले, मींस ये एग्जेम्पशन लेने से पहले ये वाली जो इनकम है ना, ये, ये ऊपर वाली, ये वाली इनकम जो है, ये अगर बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो ट्रस्ट को अपना रिटर्न है, वो ट्रस्ट को अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। अब एक और चीज समझना, सर अगर ट्रस्ट को अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा तो ट्रस्ट की ड्यू डेट क्या रहेगी? तो ड्यू डेट ट्रस्ट की नॉर्मली ऑडिट होती है। नॉर्मली क्या होता है कि अगर मान लो ये जो इनकम है, if it is more than 2,50,000 से ज्यादा इनकम है एग्जेम्पशन लेने से पहले वाला, तो ट्रस्ट की ऑडिट होती है, और जब ट्रस्ट की ऑडिट होती है तो ड्यू डेट 31 अक्टूबर हो जाएगी ऑफ द असेसमेंट ईयर। अगर ट्रस्ट ने लेट रिटर्न फाइल किया तो क्या होगा, आपका 234F का जो फीस है वो फीस तो लगेगा ही लगेगा, और फीस कितना लग सकता है, 1000 या 5000 है उसका फीस लगेगा। अब एक और चीज समझना, ट्रस्ट के केस में एक सेपरेट पेनल्टी और लगती है, that is penalty under section 272A। और 272A section ये बोलती है कि ट्रस्ट के केस में जो ट्रस्ट है उस ट्रस्ट के केस में अगर ट्रस्ट ने लेट रिटर्न फाइल किया तो रुपीज 100 पर डे का पेनल्टी लगेगा। रुपीज 100 पर डे का पेनल्टी है, वो 100 पर डे का पेनल्टी लगेगा। तो ट्रस्ट जितना रिटर्न लेट फाइल करता है हर दिन का 100 रुपया है वो पेनल्टी भी लगता है। तो देखिए वापस से 139 4A return of the trust, क्या ट्रस्ट को रिटर्न फाइल करना है या नहीं? तो ये सेक्शन ये बोलती है कि अगर ये एग्जेम्पशन 11 12 का लेते हैं ना, ये लेने से पहले वाला ये वाला इनकम अगर बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो उस केस में ट्रस्ट को अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। और जब ट्रस्ट को अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा, ड्यू डेट आएगी 31 अक्टूबर, लेट रिटर्न फाइल किया तो उस केस में फीस लगेगा एक तो हजार पांच हजार और दूसरा 272A का आपको 100 रुपया पर डे का पेनल्टी भी लगेगा। अब एक और चीज समझना, नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, that is 139 4B, और 4B is related to the political parties. Political parties means आपकी आम आदमी पार्टी और बीजेपी और कांग्रेस, सपा, बसपा, मुंबई में मनसे, शिवसेना, वो सब पार्टी पॉलिटिकल पार्टी। तो क्या पॉलिटिकल पार्टीज को भी अपना रिटर्न फाइल करना पड़ता है क्या? अब एक बात बताओ, मैंने आपको पॉलिटिकल पार्टी वाला टॉपिक बता दिया था। पॉलिटिकल पार्टीज के केस में क्या होता है, जो इनकम होती है ना, जैसे फॉर एन एग्जाम्पल मैं बात करूं आम आदमी पार्टी की, ठीक है, आम आदमी पार्टी की इस साल की इनकम है 500 करोड़। अब ये 500 करोड़ क्या हो जाता है, पूरा एग्जेम्प्ट हो जाता है अंडर सेक्शन 13A। 13A में 500 करोड़ एग्जेम्प्ट हो गया तो बचेगा कितना, कुछ भी नहीं, बचा कुछ नहीं, 500 करोड़ पूरा एग्जेम्प्ट। तो उस पॉलिटिकल पार्टी का जीटीआई एनटीआई तो आ गया निल, अब उसको तो रिटर्न फाइल करना ही नहीं है। अब उसको तो रिटर्न फाइल करना ही नहीं है। तो यहां पे लॉ मेकर्स ने फिर क्या डाला पता है कि अगर ये एग्जेम्पशन लेने से पहले ये वाला जो इनकम है जिस पे मैं गोला डाल रहा हूं वो वाला, ये इनकम अगर बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है, 2.5 लाख रुपए से ज्यादा है, तो पॉलिटिकल पार्टीज को भी अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। ये जो इनकम है, ये वाला जो इनकम है, ये इनकम अगर बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है, मींस 2.5 लाख से ज्यादा है, एग्जेम्पशन लेने से पहले वाला इनकम 2.5 लाख से ज्यादा है, तो पॉलिटिकल पार्टीज को भी अपना रिटर्न है वो रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। लेकिन आप बोलेंगे सर पॉलिटिकल पार्टी ने अगर लेट रिटर्न फाइल किया तो उस केस में क्या होगा, ऑब्वियसली तो 234F का फीस लग सकता है 1000 और 5000 करके, ठीक है।
लेकिन इसके पे वो पेनल्टी नहीं लगता। जो 272 ए का पेनल्टी मैंने ऊपर बताया था 100 रुपीज पर डे वाला, वो पेनल्टी पॉलिटिकल पार्टीज के केस में नहीं लगता। पॉलिटिकल पार्टीज के केस में ड्यू डेट क्या रहेगी? पॉलिटिकल पार्टीज को अपनी ऑडिट करानी पड़ेगी, तो ऑडिट करानी पड़ेगी तो सर यहाँ पे जो आपकी ड्यू डेट रहेगी वो आपकी ऑब्वियसली थर्टी फर्स्ट अक्टूबर रहेगी। तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर रहेगी क्योंकि ड्यू डेट आपकी ऑडिट करानी पड़ती है पॉलिटिकल पार्टीज को। अब एक और चीज समझना, नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं, that is the one thirty nine four C करके। अब एक बात समझना, ये one thirty nine four C क्या होता है। बहुत सारी ऐसी इंस्टीट्यूशन है, हॉस्पिटल्स है, जिनकी इनकम एग्जेम्प्ट होती है अंडर सेक्शन 10। बहुत सारी बड़ी-बड़ी हॉस्पिटल्स होती है, बहुत सारी बड़ी-बड़ी इंस्टीट्यूट्स होती है जिनकी इनकम एग्जेम्प्ट होती है 10 में। जैसे मान लो मैं बता दूं, आपने एक सुना होगा 1023 सी करके सेक्शन, जिसमें बड़ी-बड़ी हॉस्पिटल्स रहती है, यूनिवर्सिटीज रहती है, कॉलेज रहते हैं, उनकी इनकम एग्जेम्प्ट होती है। ट्रस्ट टॉपिक में अपन पढ़ेंगे 1023 सी के बारे में। एज वेल एज द एक सेक्शन होती है जैसे 1023 है, इसमें क्या होता है, जो अपनी सीए इंस्टीट्यूट वगैरह है उनकी इनकम भी एग्जेम्प्ट होती है, 1023 ए में इनकम is exempted. अब एक बात समझना, ऐसे का ऐसे एक तुम्हारा म्यूचुअल फंड कंपनी होती है, म्यूचुअल फंड कंपनी की इनकम एग्जेम्प्ट होती है, उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगता है। उसके साथ साथ में जो सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट मैंने टॉपिक पढ़ाया था, मैंने बोला था सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट के हाथ में सब इनकम है वो आपकी एग्जेम्प्ट हो जाती है। ऐसे के ऐसे जो तुम्हारे क्या बोलते हैं, एक इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड होता है, जो इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड होता है उसकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट होती है, उस पर कोई टैक्स नहीं लगता। ऐसे के ऐसे जो न्यूज एजेंसीज रहती है, न्यूज एजेंसी जैसे पीटीआई गवर्नमेंट की न्यूज एजेंसी है, तो उसके केस में कोई भी टैक्स नहीं लगता न्यूज एजेंसी के केस में। एज वेल एज द जो ट्रेड यूनियंस रहती है, ट्रेड यूनियंस के केस में कोई टैक्स नहीं लगता। तो ये जो लोग हैं ना इतने सारे, इनकी सबकी एग्जेम्प्ट इनकम होती है 10 में, 10 में इनकी इनकम एग्जेम्प्ट हो जाती है। तो अब एक बात समझिए, हुआ क्या, जैसे मान लो for an example ICAI, Institute of Chartered Accountant of India, उनका इनकम है वो 500 करोड़ है और इन्होंने इसमें से एग्जेम्पशन ले ली और एग्जेम्पशन ले ली मान लो 500 करोड़ की सेक्शन 10 की, तो यहाँ बचा क्या, कुछ भी नहीं, एनटीआई निल, जीटीआई निल। क्या इनको अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा? राइट आंसर is yes, इनको अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। क्योंकि यहाँ लॉ ने क्या बोला पता है कि ये जो इंस्टीट्यूशन रहती है कौन-कौन सी, जैसे हॉस्पिटल है, मेडिकल इंस्टीट्यूशन है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड है, या म्यूचुअल फंड है, या सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट है, venture capital company, venture capital fund है, रिसर्च एसोसिएशन है, उसके बाद में आपकी न्यूज एजेंसीज है, ट्रेड यूनियंस है, इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड है और fund for the welfare of employee के लिए है वो, या फिर तुम्हारा कोर्ट सेटलमेंट गारंटी फंड है, इनकी इनकम एग्जेम्प्ट होती है 10 में। तो जब इनकी इनकम एग्जेम्प्ट है तो यहाँ पे एग्जेम्पशन ये जो लेते हैं ना, एग्जेम्पशन लेने से पहले ये वाला इनकम जो है वो बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा होता है, तो उनको अपना रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। तो ये बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा हुआ ये वाला, तो उनको रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। अब एक बात समझना, इनकी ड्यू डेट क्या रहती है, नॉर्मली इनकी भी ऑडिट होती है तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर।
लेट रिटर्न फाइल किया तो two seventy, uh, sorry, that is two thirty four F का एक तो फीस लग जाएगा कितना, 1000, 5000। एंड गाइज यहां पे टू सेवेंटी टू ए का पेनल्टी भी लगता है कि अगर ये लोग अपना रिटर्न लेट फाइल करते हैं तो इनको पर डे हंड्रेड रुपीज का क्या लगता है, पेनल्टी। पर डे हंड्रेड रुपीज का पेनल्टी लगेगा अगर इन्होंने लेट रिटर्न फाइल किया तो। ये सेक्शन है वन थर्टी नाइन फोर सी। उसके बाद एक सेक्शन होती है वन थर्टी नाइन फोर डी करके, और ये फोर डी सेक्शन क्या बोलती है, आपको पता है मैंने साइंटिफिक रिसर्च पढ़ाया था पीजीबीपी में, और साइंटिफिक रिसर्च में मैंने बहुत सारे वहां पे इंस्टीट्यूशन की बात की थी। मैंने बोला था राहुल आईसीयू रिसर्च एसोसिएशन है, इंस्टीट्यूट है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, अगर आप उनको सोशल स्टैटिस्टिकल रिसर्च के लिए डोनेशन देते हो या साइंटिफिक रिसर्च के लिए डोनेशन देते हो तो आपको 35 में डिडक्शन मिलता है। उनकी खुद की इनकम पूरी एग्जेम्प्ट होती है। जो ऐसी इंस्टीट्यूशन रहती है जो सेक्शन 35 वाली है, जो ऐसी इंस्टीट्यूशन रहती है जो सेक्शन 35 में रजिस्टर्ड होती है, उनकी खुद की इनकम पूरी एग्जेम्प्ट होती है क्योंकि वो रिसर्च वगैरह करते हैं, बट उनको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है, मैंडेटरी। ऐसा भी कंडीशन नहीं है कि एग्जेम्पशन से पहले इनकम बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा वगैरह, ऐसा कोई कंडीशन नहीं है। They have to file the return mandatory, means उनको रिटर्न फाइल करना ही पड़ेगा। एंड उसके बाद वन थर्टी नाइन फोर ई है एंड वन थर्टी नाइन फोर F है। इसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी पहले बता चुका हूं कहीं ना कहीं पे। फोर ई ये बोलता है कि जो भी तुम्हारे बिजनेस ट्रस्ट होते हैं, बिजनेस ट्रस्ट मैंने आपको बताया था रिट के केस में और I N V I T के केस में, इनके केस में रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है, they have to file the return. And one thirty nine four F बोलता है कि जो भी इन्वेस्टमेंट फंड्स होते हैं, इन्वेस्टमेंट फंड, इनके केस में भी रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है, they have to file the return, उनको अपना रिटर्न है वो फाइल करना ही पड़ेगा, रिटर्न फाइलिंग is mandatory. तो एक बात बताइए, मैं अगर यहां पे छह सेक्शन है टोटल, उसको मैं रिवाइज कराता हूं। देखिए one thirty nine four A, four B, four C, four D, four E and four F, ये जो छह सेक्शन है क्या क्या पढ़ा इसमें देखिए। फोर ए क्या था आपका ट्रस्ट का रिटर्न, ये क्या था पॉलिटिकल पार्टी का रिटर्न, ये क्या था सर्टेन इंस्टीट्यूशन वगैरह, ये क्या था आपके साइंटिफिक रिसर्च एसोसिएशन इंस्टीट्यूट वगैरह, ये क्या था बिजनेस ट्रस्ट, और ये है आपका इन्वेस्टमेंट फंड। अब एक बात समझना, लॉ मेकर्स बोलते हैं कि ये जो पहले वाले तीन लोग हैं ना, इनको रिटर्न तभी फाइल करना है जब आपका इनकम होता है बिफोर एग्जेम्पशन।
बिफोर एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन लेने से पहले वाला इनकम है वो आपका ढाई लाख रुपए से ज्यादा है, मीन्स बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो रिटर्न फाइल करना है। एंड ये तीन केस ऐसे हैं जिसमें आपका जो रिटर्न फाइल करना है ना, वो रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। क्या है? Mandatory, means they have to file the return. Return filing is mandatory in this three cases. ये थ्री केसेस में मैंडेटरी है। एंड बेटा ऊपर वाले थ्री केसेस में तभी फाइल करना है जब आपका इनकम एग्जेम्पशन लेने से पहले वाला बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है। चलिए आप एक काम करिए, आपकी बुक में जो पूरा पेज दे रखा है 287 रहेगा कॉम्पैक्ट में, रीड कर लीजिए। डन पीपल, हो गया हो तो बोलिए डन। डन। चलिए अब अपन 139 4 A B C D E F के बाद हम चलते हैं एक सेक्शन पे, that is the section दे रखी है आपको 140, और 140 सेक्शन में आपको दे रखा है that is verification of return.
मीन्स रिटर्न को कौन वेरीफाई करेगा। पहले मैं बताऊं, पहले यहां पे होता था साइनिंग ऑफ रिटर्न, मीन्स पहले इस सेक्शन का नाम हुआ करता था साइनिंग ऑफ रिटर्न, बट थोड़े टाइम बाद फिर उसको वेरिफिकेशन कर दिया। अगर आपको याद रहेगा तो पहले क्या होता था, हम रिटर्न को साइन करके और उसका जो एक्नॉलेजमेंट है ना, वो एक्नॉलेजमेंट बैंगलोर सीपीसी भेजते थे। अगर आपको याद रहेगा बचपन की बातें कि पहले हम क्या करते थे, एक एक्नॉलेजमेंट लेते थे और वो एक्नॉलेजमेंट जो निकलता था, जिसको आप I T R V बोलते हैं शायद, वो वाला एक्नॉलेजमेंट क्या करते थे, हम भेज देते थे साइन करके बैंगलोर, क्लाइंट से साइन कराते थे। बट हमारे ऑफिस में तो बड़े एक्सपर्ट बंदे थे, क्या करते थे, क्लाइंट का साइन देखते थे, दो बार क्लाइंट का साइन है वो रफ पेपर पे करते थे, तो तीसरा सीधा उस पे और सीधा बैंगलोर भेज देते थे और रिटर्न है वो वेरीफाई भी हो जाता था वैसा। लेकिन उसके बाद इन्होंने क्या किया, सब चीजें ऑनलाइन कर दी और ऑब्वियसली जरूरी हो गया, क्योंकि आप समझिए बैंगलोर में एक साल में फाइव करोड़ पेपर जाते होंगे, because five crore अगर रिटर्न फाइल होते हैं तो फाइव करोड़ पेपर्स जाते होंगे, तो फाइव करोड़ पेपर कितना सा, सारा कचरा हो जाता होगा। उसके साथ साथ फाइव करोड़ एनवलप भी जाते थे, कभी कभी साइन मैच नहीं हुआ तो वापस आपसे आप भेज देते थे करके, ठीक है। तो आप सोचिए कितना ज़्यादा वहां पे पेपर्स का वेस्टेज था। और उसको रिजॉल्व करने के लिए ऑब्वियसली इन्होंने बोला कि अब रिटर्न को हम वेरीफाई कराएंगे। वेरिफिकेशन कैसे होता है, आप या तो आधार ओटीपी से कर लीजिए करके, ठीक है, जो आधार ओटीपी है आधार ओटीपी से आप वेरीफाई कर सकते हैं, या फिर आप लोग अभी तो बैंक से भी कर सकते हैं, बैंक अकाउंट जो है आपका नेट बैंकिंग है तो नेट बैंकिंग से आप वेरीफाई कर लीजिए, फटाफट हो जाता है। उसके साथ साथ में लेकिन आज भी ऐसा होता है कि अगर मान लो आपका आधार लिंक नहीं है तो आज भी हमको पेपर वो साइन करके भेजना पड़ता है। Obviously that is the last option, उसमें दे रखा है कि क्या क्या ऑप्शन है, तो उसमें ये भी ऑप्शन है कि आप बेंगलोर भेज दीजिए, अगर आपका आधार लिंक वगैरह नहीं है तो आप फिर बेंगलोर भेज दीजिए, नेट बैंकिंग भी नहीं है तो आप सीधा क्या करिए, आप बेंगलोर भेज दीजिए, वैसा होता है। डिजिटल सिग्नेचर है तो उससे वेरीफाई कर लीजिए, बट अगर वो सब नहीं है तो फिर आप बेंगलोर कॉपी है वो भेज दीजिए। अब एक बात समझना, क्वेश्चन ये आता है सर किसका रिटर्न कौन वेरीफाई करेगा? जैसे मेरा रिटर्न है, एक इंडिविजुअल का रिटर्न कौन करेगा, वो खुद ही करेगा। एक इंडिविजुअल है उसका रिटर्न है वो इंडिविजुअल खुद वेरीफाई करेगा। अब अगर कोई इंडिविजुअल इंडिया में नहीं है या फिर इंडिविजुअल मेंटली कैपेबल नहीं है, अगर मेंटली कैपेबल नहीं है या फिर इंडिविजुअल इंडिया में नहीं है, देखो इंडिया में अगर आप नहीं हो तो इंडिया के बाहर से भी रिटर्न वेरीफाई तो कर ही सकते हो, क्या फर्क पड़ता है, ऑनलाइन करना है। बट अगर इंडिया में नहीं है या फिर मेंटली कैपेबल है तो उस केस में जो भी उसके बिहाफ पे वेरीफाई करने के लिए कॉम्पिटेंट है ना, वो कर सकता है वेरीफाई। अगर कोई एचयूएफ है तो एचयूएफ के केस में कर्ता वेरीफाई करेगा। अगर कोई भी कर्ता इंडिया में नहीं है या कर्ता जो है वो मेंटली डिसेबल है, मेंटली जो है वो फिजिकली मेंटली फिट नहीं है, तो उस केस में कोई भी एडल्ट मेंबर है वो कर सकता है, लेकिन माइनर नहीं कर सकता। ऐसा नहीं कि घर में छोटा बच्चा था बोले ले ले तू वेरीफाई कर ले, it's not like that. तो एचयूएफ का रिटर्न कर्ता करेगा, बट कर्ता इंडिया में नहीं है या कर्ता जो है वो मेंटली कैपेबल नहीं है, तो उस केस में कोई भी मेंबर कर सकता है, बट वो एडल्ट होना चाहिए, वो माइनर नहीं होना चाहिए। सर पार्टनरशिप फर्म के केस में कौन करेगा? ऑब्वियसली मैनेजिंग पार्टनर, लेकिन बहुत सारी पार्टनरशिप फर्म में मैनेजिंग पार्टनर होता ही नहीं है, सब पार्टनर इक्वल। तो उस केस में कोई भी पार्टनर कर सकता है, लेकिन वो एडल्ट होना चाहिए, माइनर नहीं चलेगा। कोई भी पार्टनर कर सकता है, वो माइनर नहीं होना चाहिए। सर एलएलपी के केस में कौन करेगा? ऑब्वियसली डेजिग्नेटेड पार्टनर करेगा, जैसे मैनेजिंग पार्टनर होता है वैसे ही डेजिग्नेटेड पार्टनर होता है। लेकिन अगर मान लो वहाँ पे जो एलएलपी के केस में डेजिग्नेटेड पार्टनर नहीं है, तो उस केस में कोई भी दूसरा पार्टनर कर सकता है, कोई भी दूसरा पार्टनर है वो कर सकता है। अब यहाँ पे माइनर लिखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आपको पता है एलएलपी के केस में माइनर पार्टनर नहीं बन सकता। एलएलपी के केस में आपको क्या चाहिए होता है? डिन नंबर चाहिए, और डिन नंबर माइनर को मिलता नहीं है, तो माइनर पार्टनर बन ही नहीं सकता एलएलपी के केस में। तो कोई भी पार्टनर कर सकता है। यहाँ पे एक और चीज बोला, और any other person may be prescribe, यहाँ पे सीबीडीटी और भी किसी पर्सन को प्रिस्क्राइब कर सकती है एलएलपी के केस में साइन करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए किसी और भी पर्सन को प्रिस्क्राइब कर सकती है। ये किया है इन्होंने आईबीसी में। अगर मान लो आपका केस आईबीसी में चल रहा है, इंसॉल्वेंसी एंड बैंकरप्सी में, तो उस केस में एलएलपी के केस में किसको, किसी और पर्सन को अपॉइंट जो करते हैं वो पर्सन भी वेरीफाई कर सकता है, ऐसा क्लेरिफिकेशन इन्होंने लास्ट में दिया है। तो देखिए any other person may be prescribe, उन्होंने प्रिस्क्राइब नीचे किया है, तो any other person may be prescribe. उसके बाद कंपनी के केस में कौन करेगा? तो कंपनी के केस में मैनेजिंग डायरेक्टर करेगा, बट अगर एमडी है ही नहीं तो एनी अदर डायरेक्टर कर सकता है, या फिर any other person may be prescribe जो इन्होंने लास्ट में प्रिस्क्राइब किया है। कंपनी अगर लिक्विडेशन में है तो लिक्विडेटर करता है। अगर application for corporate insolvency resolution process has been admitted by adjudicating authority, अगर आपकी जो एप्लीकेशन है वो आईबीसी 2016 में एडमिट हो गई है, एडमिट हो गई है, तो जो insolvency professional appointed by such adjudicating authority, जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल होता है, चार्टर्ड अकाउंटेंट भी इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल बन सकता है, तो वो रिटर्न को वेरीफाई करेगा। पॉलिटिकल पार्टी के केस में सीईओ, अगर लोकल अथॉरिटी के केस में प्रिंसिपल ऑफिसर और एनी अदर पर्सन के केस में person competent to verify the return, जो वेरीफाई करने की औकात रखता है वो वेरीफाई कर सकता है। अब यहाँ पे एक और चीज समझना, यहाँ पे जो दो जगह आपको डॉट लगा रखे हैं करके, ठीक है, एक तो आपका यहाँ एलएलपी के केस में अगर डेजिग्नेटेड पार्टनर नहीं है तो एनी अदर पर्सन नोटिफाई हो सकता है, as well as the company के केस में भी डायरेक्टर को छोड़ के एनी अदर पर्सन नोटिफाई हो सकता है। तो इन्होंने क्या लिखा है यहाँ पे, या ये अमेंडमेंट है, इन्होंने बोला कि person appointed by adjudicating authority for discharge the duties और function of a interim resolution process, means person appointed by adjudicating authority, अगर एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ने यहाँ पे अपॉइंट किया है for discharge the duty and the function of an interim resolution professional और अ रिजोल्यूशन प्रोफेशनल और अ liquidator as the case may be under IBC 2016। तो इन्होंने बोला कि किसी भी पर्सन को अपॉइंट किया है किसने, अपॉइंट किया है एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ने, कौन सी ड्यूटी डिस्चार्ज करने के लिए, जो कि इंटरिम रिजोल्यूशन प्रोफेशनल की या रिजोल्यूशन प्रोफेशनल की या लिक्विडेटर की ड्यूटी को डिस्चार्ज करने के लिए जिसको अपॉइंट किया है वो पर्सन भी रिटर्न को वेरीफाई कर सकता है, ऐसा इन्होंने लिखा है। आईबीसी 2016 है, वो आपने लॉ में पढ़ा होगा, तो इसके बारे में आपको मेरे से ज्यादा नॉलेज रहेगी। चलिए अब अपन एक और सेक्शन पढ़ते हैं, that is the 139 double A and double A means Aadhaar, uh uh 139 double A means uh uh means Aadhaar, ठीक है। बड़ी ही इंटरेस्टिंग सेक्शन आधार कार्ड वाली। अब एक बात बताइए, ये सेक्शन क्या बोलती है, समझने की कोशिश करिए। हाँ, हम पढ़ने वाले हैं 139 डबल ए और is for Aadhaar card, Aadhaar, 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 Aadhaar. अब एक बात बताइए, इधर देखिए आप लोग, लॉ मेकर्स बोलते हैं, लॉ मेकर्स क्या बोलते हैं समझना, कि अगर आप फर्स्ट जुलाई 2017 डेट याद रहे तो रखिएगा, बेटर रहेगा, नहीं रहे तो फिर कुछ बोल नहीं सकते। फर्स्ट जुलाई, फर्स्ट जुलाई 2017 इस डेट या इसके बाद, मींस ऑन और आफ्टर फर्स्ट जुलाई 2017, अगर आप किसी भी पैन कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे, पैन कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे तो उसमें आपको आधार नंबर लगाना पड़ेगा। Aadhaar number is mandatory if you are eligible for opting the Aadhaar. अगर आप आधार एलिजिबल हो ऑप्ट करने के लिए तो फर्स्ट जुलाई 2017 के बाद आप कोई भी पैन कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे, you have to give the Aadhaar number also, आपको आधार नंबर देना पड़ेगा। या फिर फर्स्ट जुलाई 2017 उसके बाद आप कोई रिटर्न फाइल करते हैं तो रिटर्न फाइल करते टाइम आपको अपना आधार नंबर है वो आधार नंबर लगाना पड़ेगा। तो देखिए मैंने क्या बोला, अगर आप फर्स्ट जुलाई 2017 या उसके बाद कोई पैन कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे, you have to quote the Aadhaar number, और if you file the return on और after this date you have to quote the Aadhaar number if you are eligible to opt the Aadhaar number. अब एक चीज समझना, अगर आपका आधार नंबर आया नहीं है तो उस केस में if you don't have the Aadhaar number in that case but you already applied, तो आपको पता है आधार नंबर का एक एक्नॉलेजमेंट आईडी रहता है और वो एक्नॉलेजमेंट आईडी रहता है स्लैश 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 वाला करके, ठीक है। तो वो एक्नॉलेजमेंट आईडी आप लगा लीजिए और एक्नॉलेजमेंट आईडी लगाएँगे, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक और चीज समझना, सर ये तो आप बोल रहे हैं कि ऑन और after this date if you apply for PAN you have to quote the Aadhaar, if you file the return you have to quote the Aadhaar. Law makers दूसरा पॉइंट ये बोलते हैं कि suppose on 1st July 2017 you are already holding the PAN, already holding PAN means इस डेट को आपके पास पैन कार्ड है, परमानेंट अकाउंट नंबर है, देन गाइस लॉ मेकर्स बोलते हैं अगर आपके पास ऑलरेडी पेन है ना, then you have to link this PAN with Aadhaar. आपको लिंक विथ आधार, आपको आधार के साथ में लिंक करना पड़ेगा उस पेन को आधार के साथ में। अगर आप ऑलरेडी पैन कार्ड होल्ड करते हैं on 1 July 2017, then you have to link your PAN with Aadhaar, means PAN और आधार को आपको लिंक करना पड़ेगा। कब तक करना पड़ेगा? गवर्नमेंट डेट देगी, गवर्नमेंट नोटिफिकेशन के थ्रू डेट देगी, और गवर्नमेंट ने ये डेट जो है वो दी थी, फिर बढ़ाते गई, बढ़ाते गई, बढ़ाते गई, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, इतनी बार इस डेट को एक्सटेंड कर दिया है। अब आपको याद रखना है कि ये जो डेट है ये है 31 मार्च 2022, मीन्स 31 मार्च 2022 तक, इस डेट तक आपको क्या करना पड़ेगा पता है? अपने आधार और पैन को लिंक कराना पड़ेगा। आधार और पैन को लिंक कराना पड़ेगा कौन सी डेट तक? 31 मार्च 2022 तक। दिस इज द डेट कि इस डेट तक कराना पड़ेगा। अब आप बोलेंगे कि सर कैसे करा सकते हैं? ऑब्वियसली आप ऑनलाइन प्रोसेस है, ऑनलाइन करा सकते हैं, मोबाइल मैसेज के थ्रू भी करा सकते हैं अपने आधार को पैन कार्ड से लिंक। अब एक चीज समझना, अगर आपने 31 मार्च 2020 तक लिंक नहीं कराया तो क्या होगा? अगर आपने 31 मार्च 2022 तक लिंक नहीं कराया, देन आपका जो पैन नंबर है ना, your PAN number will be the inoperative. आपका पैन नंबर है वो इनऑपरेटिव हो जाएगा, और आपका पैन नंबर इनऑपरेटिव हो जाएगा, इसका मतलब ये कि आपका पैन ऑपरेशन में नहीं रहेगा। अब आपका पैन इनऑपरेटिव होगा तो क्या होता है मैं आपको बताता हूं। जैसे मान लो आपका पैन इनऑपरेटिव हो गया, आप जैसे ही बैंक जाएंगे कैश जमा करवाने और 50,000 से ज्यादा you have to give the PAN number. आप जैसे ही पैन नंबर देंगे वो बैंक वाला चेक करेगा, पैन इनऑपरेटिव, आपका पैन रिजेक्ट हो जाएगा, वो नहीं लेगा पैन, बोलेगा पैन इनऑपरेटिव है, पेनल्टीज लगनी चालू हो जाएगी आपको। उसके बाद मान लो आपका टीडीएस का केस है और आपका टीडीएस काटना है, आगे वाले को टीडीएस काटना है, आपने पेन दिया, PAN is inoperative, PAN is inoperative तो ये माना जाएगा आपने पैन कार्ड दिया ही नहीं, आपका टीडीएस 20% से कटने लग जाएगा, that is the higher rate, 20% से टीडीएस कटने लग जाएगा, तो आपका पैन इनऑपरेटिव हो जाएगा। तो मैंने आपको दो चीजें बताई यहां पे, देखिए पहली चीज, कि 1 जुलाई 2017 या उसके बाद आप कोई भी रिटर्न फाइल करेंगे, आप उसमें आधार नंबर कोट करेंगे, या कोई भी पैन कार्ड के लिए आप अप्लाई करेंगे उसमें आप आधार नंबर कोट करेंगे। लेकिन 1 जुलाई 2017 को आपके पास ऑलरेडी पैन कार्ड है, ऑलरेडी आपके पास पैन कार्ड है, on this particular date you have to link with the Aadhaar, and आपको कब तक लिंक करवाना है, 31 मार्च 2022 तक है वो आपको लिंक कराना है। अगर आप इस डेट तक लिंक नहीं कराते हैं तो आपका पैन नंबर है वो क्या हो जाएगा, इनऑपरेटिव हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इनऑपरेटिव। लेकिन गाइस एक चीज समझना, जो मैंने ये दो चीजें बताई ना कि आपको आधार नंबर लगाना है एंड ये आपको लिंक कराना है, ये चार लोगों पे नहीं लगेगा। This particular section 139 double A is not applicable for the four people. पहला तो कौन, अगर कोई बंदा नॉन रेजिडेंट है तो इसको ये सब करने की जरूरत नहीं है। अगर कोई बंदा नॉन रेजिडेंट है means not a Indian resident, India का रेजिडेंट नहीं है, as per income tax act he is a non resident, उसको ये सब करने की जरूरत नहीं है। दूसरा, अगर नॉन सिटीजन ऑफ इंडिया है, non citizen of India means अगर वो इंडिया का सिटीजन नहीं है, सिटीजनशिप उसके पास बाहर की है, जैसे अक्षय कुमार, अक्षय कुमार के पास बोलते हैं कनाडा की सिटीजनशिप है, तो जिसके पास अगर सिटीजनशिप इंडिया की नहीं है उसको भी ये करने की जरूरत नहीं है लिंकेज वगैरह करके, ठीक है, because उसको आधार नंबर अलॉट नहीं होता है। उसके बाद तीसरा, अगर कोई पर्सन है वो पर्सन रहता है या तो जम्मू एंड कश्मीर में या फिर मेघालय में करके, ठीक है, या फिर आसाम में। देखिए वो तीन स्टेट में ऐसे भी बहुत प्रॉब्लम चल रही है एनआरसी को लेके एंड ऑल। तो जम्मू एंड कश्मीर, मेघालय या आसाम में अगर वो रहता है, जम्मू एंड कश्मीर, मेघालय और आसाम में वो रहता है, तो उसको वहां पे आधार नंबर भी ढंग से अलॉट नहीं हुए एंड ऑल, तो इसके लिए आपको उस पर नहीं लगेगा। और चौथा पार्ट, जिसकी एज प्रीवियस ईयर में 80 इयर्स या उससे ज्यादा हो चुकी है। एक बात बताइए, जिस इंडिविजुअल की एज है वो 80 इयर्स या उससे ज्यादा हो चुकी है, तो भैया 80 इयर्स के आप हो गए हो, अब आप कहाँ पैन और आधार लिंक कराओगे? अपने आप को गॉड से लिंक करिए करिए, ठीक है, अपने आप से भगवान को लिंक करिए। आपको अपने आप को जो है वो भगवान से लिंक करना है और यहाँ पे आपको आधार पैन लिंक करने की जरूरत नहीं है। तो देखिए ये जो सेक्शन है ये चार लोगों पे नहीं लगेगी। पहला नॉन रेजिडेंट, दूसरा आपका नॉन सिटीजन ऑफ इंडिया, तीसरा जम्मू एंड कश्मीर, मेघालय, आसाम में का रिजाइडिंग पर्सन है, या फिर जिसका एज 80 इयर्स या उससे ज्यादा हो चुका है, उसको ये सब लिंक वगैरह कराने की जरूरत नहीं है। अब आप मुझे बोलेंगे कि सर एक बात बताओ, आप बोल रहे हो कि पैन इनऑपरेटिव हो जाएगा, जब ये पैन इनऑपरेटिव हो जाएगा, जब ये पैन इनऑपरेटिव हो जाएगा तो उस केस में सर क्या होगा? इनऑपरेटिव हो गया तो ये माना जाएगा जैसे आपने पेन दिया ही नहीं है, जहां जहां पेन देना था आपका पेन इनऑपरेटिव हो गया, ये माना जाएगा आपने पेन दिया ही नहीं है। अब जब आपने पेन दिया ही नहीं है, आपने जो है आपने पेन दिया ही नहीं है तो इनऑपरेटिव हो गया। फिर सर ऑपरेटिव कब होगा?
जिस दिन देखो थर्टी फर्स्ट मार्च तक आपने लिंक करा दिया तो, तो इनऑपरेटिव होगा ही नहीं। अगर इनऑपरेटिव हो गया, अगर मान लो आपका जो पैन है वो पैन कार्ड क्या हो गया, इनऑपरेटिव, क्योंकि आपने लिंक नहीं कराया था, तो इनऑपरेटिव हो गया, तो उस केस में क्या होगा, आपका ये वापस ऑपरेटिव होगा। आंसर is yes. जिस दिन आप पैन और आधार को लिंक करा देंगे वापस, पैन और आधार को जिस दिन आपने लिंक करा दिया उस डेट से वापस से आपका पैन कार्ड ऑपरेटिव हो जाएगा। उस डेट से वापस से आपका जो पैन कार्ड है वो ऑपरेटिव हो जाएगा। जिस दिन लिंक कराया उस दिन से वापस से ऑपरेटिव हो जाएगा। लेकिन यहां पे एक नई सेक्शन डाली गई इस साल से, और वो नई सेक्शन है that is the section 234H करके। और 234H बोलती है कि अगर आप इस डेट के बाद लिंक कराएंगे ना, जैसे थर्टी फर्स्ट मार्च 2022, इस डेट के बाद अगर आप लिंक कराएंगे तो आपको वन थाउजेंड रुपीज तक का फीस लगेगा। कितना फीस लगेगा? आपको वन थाउजेंड रुपीज का फीस लगेगा। तो भैया आपके क्लाइंट के केस में आप लिंक करा दीजिए, अगर आप इसके बाद लिंक कराएंगे तो आपको वन थाउजेंड रुपीज का है वो फीस लगेगा। ये एक नई सेक्शन डाली है टू थर्टी फोर एच करके, और वो बोलती है कि आपको एक हजार रुपये तक फीस लगेगा अगर आपने जो लिंक कराया वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 के बाद में कराया तो करके। ठीक है, you got my point और not? Yes. चलिए एक काम करिए, आधार कार्ड वाला पूरा पार्ट आप एक बार रीड कर लीजिए।
यस पीपल, डन, आप लोगों का हो गया, झालं। चलिए डन, बोलिए डन। आधार नंबर यहां तक हो चुका आपका, झालं। सर कल आधार को वोटर आईडी से लिंक करने का भी बिल प्रेजेंट हुआ है, क्या बोले अभी, सबको लिंक कर ही लो एक बार। मेरे हिसाब से तो एक ही कार्ड होना चाहिए, वो सब जगह चलना चाहिए। मतलब there should be a one card, that should be a like overall card, मतलब बस उसके अलावा और कुछ नहीं होना चाहिए। क्या अलग अलग कार्ड, बट उसमें आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन या ऐसा पॉलिटिकल पार्टी यूज़ ना करे, because बहुत सारे लोग उसका ऑपोजिशन में जो बात कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं कि बहुत सारे मतलब आपका पर्सनल डेटा जो है वो यूज़ हो सकता है। झालं। चलिए अब अपन नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, that is the PAN number, permanent account number. और जो लोग गुजरात से वो बोलते हैं पान नंबर करके, ठीक है, वो बोलते हैं पान, हम बोलते हैं पैन, वो बोलते हैं पान, ठीक है। हाँ, तो देखिए एक होता है पान नंबर, एक होता है पैन नंबर, दोनों सेम ही होता है। तो गुजरात में जो लोग हैं जूनागढ़ वाले, जूनागढ़ वाले बोलते हैं पान नंबर, हम बोलते हैं पैन नंबर, ठीक है, दोनों सेम ही है। अब एक चीज समझना, क्वेश्चन ये आता है पैन कार्ड किसको लेना पड़ेगा, मीन्स जो पैन कार्ड है सर, पैन कार्ड के लिए अप्लाई किसको करना पड़ता है, कौन पैन कार्ड लेगा? तो बड़ा सिंपल सी चीज है, यहां बोला हुआ है पांच लोगों के लिए पैन कार्ड लेना मैंडेटरी है। दीक्षा, there are five people, five peoples के लिए PAN card is mandatory, means they have to obtain the PAN card. कौन कौन पांच लोग? पहला बड़ा सिंपल है कि अगर किसी की इनकम जो है वो बेसिक एग्जम्पशन से ज्यादा है, जैसे आपकी इस साल में इनकम आपकी खुद की या किसी और पर्सन की जो आप में क्लब हो रही है, किसी और पर्सन की जैसे आप में क्लब हो रही है करके, ठीक है, तो उस केस में आपकी जो इनकम है वो आपकी या किसी और पर्सन की जो आप में क्लब हो रही है वो बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है, तो आपको पैन कार्ड लेना पड़ेगा। सबसे पहला तो देखिए, every person if his total income or the total income of any other person in respect of which he is assessable under the act during the previous year exceed the basic exemption. Means आपकी जो इनकम है वो बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है या किसी और पर्सन की इनकम के बारे में आप असेसेबल हो रहे हो, आपके हाथ में वो ऐड हो रही है, आपकी इनकम बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है, तो आपको पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। कब तक? Before the thirty first May of the assessment year. Means जैसे ही प्रीवियस ईयर कंप्लीट हो गया, तो प्रीवियस ईयर कंप्लीट होते ही आपको पता चल गया आपकी इनकम ढाई लाख से ज्यादा है, तो असेसमेंट ईयर में थर्टी फर्स्ट मई जो आता है ना, उससे पहले पहले आप क्या करिए, पैन के लिए अप्लाई कर दीजिए। दूसरी चीज, अगर आप कोई भी बिजनेस करते हैं या प्रोफेशन करते हैं और आपका जो टर्नओवर है या ग्रॉस रिसिट है वो likely to be exceed five lakh in the previous year, means पांच लाख रुपए से ज्यादा होने वाला है। आप अगर बिजनेस प्रोफेशन करते हैं और पहले साल आपको लग जाता है कि हमारा टर्नओवर पांच लाख को क्रॉस कर जाएगा, पांच लाख को क्रॉस कर जाएगा, तब आप एक काम करिए, उस ईयर के एंड से पहले पहले, means end of the previous year तक आप पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर दीजिए। Means I can say that thirty first March of previous year तक ही आपको पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तो देखो पहला क्या, अगर आपकी इनकम बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो आपको पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। दूसरा, अगर आप जो है वो आपका टर्नओवर जो है या ग्रॉस रिसिट है, वो टर्नओवर ग्रॉस रिसिट है वो पांच लाख से ज्यादा लाइकली टू बी होने वाला है, तो उस केस में आपको पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तीसरा, अगर कोई चैरिटेबल रिलीजियस ट्रस्ट है जो वन थर्टी नाइन फोर ए में, उसको पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा mandatory till the end of the previous year. तो जैसे ट्रस्ट का फॉर्मेशन हो जाता है फिर आपको पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा before the end of the previous year तक ही आपको करना पड़ेगा, मींस थर्टी फर्स्ट मार्च तक। अब एक बात समझना, ये लोग बोलते हैं कि अगर कोई भी पर्सन है जो रेजिडेंट है, पहली चीज रेजिडेंट होना चाहिए, इंडिविजुअल को छोड़ के, अदर देन इंडिविजुअल। अगर कोई भी पार्टनरशिप फर्म है, कंपनी है, एओपी, बीओआई है, इंडिविजुअल को छोड़कर वो रेजिडेंट है, और अगर वो किसी भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में एंटर होते हैं, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन मतलब कोई भी ऐसा ट्रांजैक्शन जिसमें फाइनेंस इन्वॉल्व होता है, पैसा है, वो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन कोई भी हो सकता है। फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में एंटर होते हैं और अगर वो पूरे प्रीवियस ईयर में ढाई लाख रुपए आया उससे ज्यादा है, तो उनको पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना मैंडेटरी। अब एक बात बताओ, आजकल तो पार्टनरशिप फर्म है या कंपनी है वो तो बनते ही अपन पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर लेते हैं करके, ठीक है। बट यहां पे इन्होंने बोला है कि एवरी पर्सन रेजिडेंट जो कि इंडिविजुअल को छोड़ के which enter into any financial transaction of amount aggregating of two lakh fifty thousand or more in the financial year, तो उसको थर्टी फर्स्ट मई से पहले पहले क्या करना पड़ेगा, पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। जो असेसमेंट ईयर आएगा उसमें थर्टी फर्स्ट मई से पहले पहले पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। और एक बात बताइए, अगर इस पर्सन को पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना है तो उस केस में जो उसके एमडी रहेंगे या उसके डायरेक्टर रहेंगे, पार्टनर रहेंगे, ट्रस्टी रहेंगे, ऑथर रहेंगे, फाउंडर, कर्ता, सीईओ, प्रिंसिपल ऑफिसर और ऑफिसर बियरर, of person referred in point number 4 above और any person competent to act on behalf of such person referred in 4, उनको भी पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। कब तक? थर्टी फर्स्ट मई तक, अगले साल जो प्रीवियस ईयर कंप्लीट होगा उसके बाद थर्टी फर्स्ट मई तक। तो मैं आपको बोलूं, हाँ, अब एक बात समझना, यहां पांच लोग ऐसे हैं, यहां पांच लोग ऐसे हैं जिनको पैन कार्ड के लिए मैंडेटरी अप्लाई करना पड़ेगा। कौन कौन? पहला, अगर आपकी इनकम या किसी और पर्सन की इनकम जो आपकी इनकम ऐड हो रही है, your income is more than basic exemption, ढाई लाख से ज्यादा है, आपको पैन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। सेकंड, अगर आप किसी बिजनेस या प्रोफेशन में हो और आपका likely to be turnover five lakh से ज्यादा होने वाला है, प्रीवियस ईयर के एंड तक ही पैन कार्ड में, पैन कार्ड अप्लाई कर दीजिए। ट्रस्ट के केस में PAN card is mandatory till thirty first March तक करना पड़ेगा। और जो भी ऐसा कोई रेजिडेंट पर्सन है, इंडिविजुअल को छोड़ के कोई भी resident person, company, partnership firm, AOP, BOI and all, if they enter into any financial transaction in the previous year and that financial transaction is two lakh fifty thousand और more, they have to apply for the PAN. और अगर उनको अप्लाई करना है पैन के लिए तो उनके जो भी पार्टनर रहेंगे, एमडी रहेंगे, डायरेक्टर रहेंगे, सीईओ रहेंगे, कर्ता रहेंगे, फाउंडर रहेंगे, उन सबको भी पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। कब तक? थर्टी फर्स्ट मई तक। कब तक? थर्टी फर्स्ट मई तक। अब एक चीज समझना, यहां पे मैंने कुछ केसेस दे रखे हैं कि जहां पे आपको पैन कोट करना पड़ता है। मींस कुछ केसेस ऐसे हैं जहां जहां आपको पैन कोट करना पड़ता है। जैसे आपने कोई मोटर व्हीकल खरीदा टू व्हीलर को छोड़ के, तो यहां बायर सेलर जो है सेल और परचेज के केस में आपको पैन कार्ड लगाना पड़ता है। एज वेल एज द आप कोई अकाउंट ओपन करते हो बेसिक सेविंग अकाउंट को छोड़ के, तो आपको पैन कार्ड लगाना पड़ता है। अगर आप मान लो कहीं पे भी डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करते हो तो आपको पैन कार्ड लगाना पड़ता है। डीमैट अकाउंट के केस में पैन कार्ड लगाना पड़ता है। यहां पे रेस्टोरेंट का बिल अगर आपने पे किया पचास हजार से ज्यादा तो आपको पैन कार्ड लगाना पड़ता है कैश में। तो यहां पे एक लिस्ट दे रखी है और ये लिस्ट बोलती है कि कुछ ट्रांजैक्शन ऐसे है, अप्रॉक्स अठारह ट्रांजैक्शन ऐसे है जिसमें आपको पैन कार्ड लगाना पड़ता है। अब एक बात समझना, ये जो अठारह ट्रांजैक्शन है आप सिर्फ घर पे जाके इसको रीड कर लीजिएगा, बस आप रीड करके आइएगा इनको कि ऐसे कौन-कौन से ट्रांजैक्शन है जहां पे पैन कार्ड लगाना है। ऑब्वियसली सब ट्रांजैक्शन याद नहीं रहेंगे आपको, बट आप इसको जैसे कैश डिपॉजिट है पचास हजार से ज्यादा होता है तो आपको पैन कार्ड है वो लगाना पड़ता है। फॉरेन ट्रेवल के केस में आपने क्या किया, अगर मान लो फॉरेन करेंसी खरीदा करके, ठीक है, पचास हजार से ज्यादा और कैश में पेमेंट किया तो आपको पैन कार्ड लगाना पड़ता है। तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें ऐसी दे रखी है जहां पे आपको पैन कार्ड लगाना पड़ता है। आप एक बार रीड करेंगे आपको सब चीजें समझ में आ जाएगी। अब एक चीज समझना, मैंने आपको बोला पांच लोगों को पैन कार्ड लेना पड़ता है जो ऊपर मैंने बताया। अब कुछ लोग ऐसे हैं जिनको पैन कार्ड नहीं लेना, following person not required to obtain the PAN, इनको पैन कार्ड लेना ही नहीं है। किस किस को? एक तो माइनर को। अगर माइनर की इनकम है वो पेरेंट्स के हाथ में क्लब हो रही है, माइनर की इनकम जो है वो अगर पेरेंट्स के हाथ में क्लब हो रही है तो माइनर को पैन कार्ड लेने की जरूरत नहीं है। माइनर जो है ये ट्रांजैक्शन में भी एंटर कर सकता है, पेरेंट्स के पैन कार्ड से कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मान लो मेरे बेटे को अकाउंट खुलवाना है तो वो क्या होगा, नॉमिनी अकाउंट होगा और मैं मेरा पैन कार्ड लगा के कर सकते हैं। मेरे बेटे को एल आई सी लेना है तो वो ले सकता है, मेरे बेटे को एफ डी करानी है, माइनर है, वो मेरा पैन कार्ड मेरी वाइफ का पैन कार्ड यूज कर सकता है। तो देखिए, minor not having any income taxable on in own hands, उसके हाथ में कोई टैक्सेबल नहीं हो रहा है, can enter into the above transaction by quoting the PAN of his parents और गार्डियन। यहां पे उसको खुद को पैन कार्ड के लिए अप्लाई करने की जरूरत नहीं। अब एक और बात समझना, यहां दो लोग और हैं जिनको पैन कार्ड के लिए अप्लाई नहीं करना, and this is the amendment पहला, और ये अमेंडमेंट को मैं लिंक कराता हूं वहां पे मैंने बोला था रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। तो यहां पे इन्होंने बोला कि in case of the non resident, अगर कोई नॉन रेजिडेंट है, earn only income from investment in the specified fund, अगर मान लो उसने स्पेसिफाइड फंड में इन्वेस्टमेंट किया था, स्पेसिफाइड फंड का मतलब category 1 and 2 of the alternate investment fund located in the IFSC in the previous year, and specified fund, specified fund का मतलब यहां इन्वेस्टमेंट फंड होता है, ठीक है। अगर इन्वेस्टमेंट फंड ने उसमें इन्वेस्ट किया था और इन्वेस्टमेंट फंड ने उसका टीडीएस काट लिया है, तो जब टीडीएस काट लिया है तो वहां बोला था उसको रिटर्न फाइल करने की भी जरूरत नहीं है। तो जब रिटर्न फाइल करने की भी जरूरत नहीं तो क्या उसको इंडिया में पैन कार्ड लेना पड़ेगा? Answer is no. तो अगर कोई नॉन रेजिडेंट है और उसने इन्वेस्ट किसमें किया? इन्वेस्टमेंट फंड में, और इन्वेस्टमेंट फंड कहां पे लोकेटेड है? आईएफएससी में करके, ठीक है, आईएफएससी में लोकेटेड है। और भैया उसने अगर मान लो 194 एलबीबी में टीडीएस काट लिया है तो उस केस में इसको पैन कार्ड की भी जरूरत नहीं है। उसके बाद दूसरा, in case of non resident eligible foreign investor है, non resident foreign eligible investor है, earn only income from transaction made in the capital asset referred in section 47 7 AB करके, वो 47 7 AB में जो असेट्स दे रखी है वो असेट्स में वो ट्रांजैक्शन करता है। 47 7 AB अगर आप कैपिटल गेन में जाके देखेंगे तो वहां दे रखा है डेरिवेटिव्स है, rupee denominated bonds of Indian company है, उसके बाद फॉरेन डिनोमिनेटेड बॉन्ड्स भी है, उसमें बहुत सारी असेट दे रखी है, ठीक है। अगर वो असेट आप आईएफएससी में बेच देते हो which are listed on recognised stock exchange and IFSC and consideration है वो फॉरेन करेंसी में मिलता है, तो इनको पैन कार्ड की भी जरूरत नहीं है, इनको पैन कार्ड ऑब्टेन करने की जरूरत नहीं। लेकिन एक बात बताइए, इनको कुछ कुछ चीजें हैं वो इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, क्या क्या? नॉन रेजिडेंट या फॉरेन इन्वेस्टर है, furnish the following detail and document to the specified fund या स्टॉक ब्रोकर को, क्या क्या? एक तो उनका name, email ID, contact number देना पड़ेगा, address in the foreign country of which he is a resident वो देना पड़ेगा, declaration that resident of foreign country उसका डिक्लेरेशन देना पड़ेगा, और वहां का कोई टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर है, मींस वहां का कोई पैन नंबर है तो वो देना पड़ेगा, इन विच जहां वो रहता है। If not available then a unique number on the basis of NR is identified in that country, means वहां का अगर कोई भी आधार नंबर वगैरह उस कंट्री का होगा तो वो देना पड़ेगा। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, उस नॉन रेजिडेंट को पैन कार्ड लेने की जरूरत नहीं। तो देखो नॉन रेजिडेंट क्या करता है, या तो आईएफएससी में लोकेटेड इन्वेस्टमेंट फंड में से इन्वेस्ट, इन्वेस्ट करता है और उससे जो इनकम मिलती है तो उनको पैन कार्ड की जरूरत नहीं है। और दूसरी चीज यहाँ पे क्या है कि अगर मान लो non resident eligible foreign investor है, वो क्या करता है, इनकम कमाता है कहाँ, आईएफएससी में लोकेटेड रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज में ट्रांजैक्शन करता है, वो असेट बेचता है और उससे कैपिटल गेन ऐसे भी एग्जेम्प्ट होता है। वहां जाके देखोगे 47 में एग्जेम्प्ट है, तो उसको फिर पैन कार्ड लेने की जरूरत नहीं और रिटर्न फाइल करने की भी जरूरत नहीं है। अब एक बात समझना, the specified fund, Broker file quarterly statement for the quarter in which the above detail are received in form number 49BA to the DGIT or PDGIT. DGIT means Director General of Income Tax or Principal Director General of Income Tax, and upload the declaration received within 15 days from the end of the quarter in which statement relates. तो यहाँ पे जैसे ही क्वार्टरली स्टेटमेंट वो फाइल करेंगे करके, ठीक है, और जैसे ही वो फाइल करेंगे इनको मिलेगा, उससे 15 दिन के अंदर अंदर वो अपलोड करना पड़ेगा करके, ठीक है। जैसे क्वार्टर एंड से 15 दिन के अंदर अंदर आपको ये फाइल करना पड़ता है। कौन, जो स्पेसिफाइड फंड या ब्रोकर है वो फाइल करेंगे कि ये ये लोगों का डिटेल है जिनके पास पैन नंबर नहीं है और उनको रिटर्न फाइल करने की भी जरूरत नहीं है, बट ये इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है। चलिए, not more important part. एक केस लॉ है श्रीमती, अ, कौशल्या बाई करके 2012, इसको आप काट दीजिए because ICAI material से इसको हटा दिया है, आईसीएआई मटेरियल से हटा दिया है, आप साइड में इसको काट सकते हैं। अब इसमें क्या था कि अगर मान लो किसी ने, आपको पता है, पैन नंबर नहीं दिया, तो उसमें क्या होता है, जब पैन नंबर नहीं देते हैं तो उसका 20% टीडीएस कट जाता है। अब हुआ क्या, एक डिक्लेरेशन दी 197 ए के, और 197 ए की डिक्लेरेशन में ये होता है कि आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन से ज़्यादा नहीं है तो आप डिक्लेरेशन दे सकते हैं 197 ए में और आपका टीडीएस नहीं कटेगा। अब उसने डिक्लेरेशन दी बट डिक्लेरेशन में पैन नंबर नहीं डाला, क्योंकि डिक्लेरेशन में पैन नंबर इसलिए नहीं डाला क्योंकि एसएससी बोलती है, कौशल्या बाई बोलती है कि मेरे को पैन नंबर लेने की जरूरत ही नहीं है। तो जब मेरे को पैन नंबर लेने की जरूरत ही नहीं है तो मैं डिक्लेरेशन तो दे ही सकती हूँ, और डिक्लेरेशन दी उसमें पैन नंबर नहीं है तो यहाँ पे एसएससी वो क्या बोलते हैं, बैंक ने टीडीएस काटा 20% से, तो क्या 20% से टीडीएस कटना चाहिए? आंसर is no. तो देखिए इस केस में हुआ क्या था, कर्नाटक हाईकोर्ट का जजमेंट है। It is not necessary for such person whose income is below the basic exemption to obtain the PAN in view of the specified provision under section 139(1). Section 206 double A is not applicable to such person. Therefore, bank or financial institution shall not insist upon such person to furnish PAN while filing declaration under section 197A. However, section 206 double A would continue to be applicable to person whose income above the basic, basic exemption. अगर मान लो बेसिक एग्जेम्पशन से कम है और उन्होंने डिक्लेरेशन दिया, उनके पास पैन नंबर नहीं है क्योंकि पैन नंबर जरूरत नहीं थी, तो आप डिक्लेरेशन एक्सेप्ट करोगे और उनका टीडीएस नहीं काटोगे, ऐसा कर्नाटका हाईकोर्ट ने बोला था। बट अभी ये केस लॉ बहुत पुराना हो गया तो आईसीएआई ने अपने मटेरियल से हटा दिया। चलिए अब एक चीज समझना, एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग सी चीज आई है और वो चीज आई है last year, last year by finance act 2020 से। और हमारी निर्मला ताई जो है, निर्मला ताई ने ये बोला कि अब से मैं तुम्हारा पैन और आधार कार्ड इंटरचेंजेबल कर दूँगी। उन्होंने इंटरचेंजेबल वर्ड यूज किया था पार्लियामेंट में, जा-, जाके आप देखेंगे अगर उनकी स्पीच, तो उनकी स्पीच में उन्होंने ऐसे बोला था कि now PAN and Aadhaar is interchangeable.
तो क्या सच में इंटरचेंजेबल वर्ड सही है? आंसर is no, interchangeable नहीं होना चाहिए वर्ड। इंटरचेंजेबल किसको बोलते हैं पता है? कि जब आप पेन की जगह आधार यूज कर सकते हैं, आधार की जगह पेन यूज कर सकते हैं, तब इंटरचेंजेबल होगा। यहां ऐसा नहीं है। यहां पे क्या है पता है, यहां इनका कहना यह है कि अगर आपने पेन और आधार को लिंक कर दिया है, आपका पेन आधार कार्ड से लिंक है, तो आप पेन की जगह आधार यूज कर लीजिए। तो पेन की जगह आप आधार यूज कर सकते हैं, तो ये इंटरचेंजेबल नहीं होता। इंटरचेंजेबल वर्ड कहां यूज होता है? जब दोनों एक दूसरे की जगह यूज हो सकते हैं। तो यहां क्या है, यहां इंटरचेंजेबल वर्ड मैं बोलूंगा सही नहीं है, बट जो यूज किया था वो मैं बता रहा हूं। इन्होंने बोला कि अगर मान लो आपके पास पेन है, आपके पास आधार है, आप उसको लिंक करा रहे चुके हैं, आप उसको लिंक करा चुके हैं, दोनों को, दोनों के बीच में प्यार करा चुके हैं, तो अब फ्यूचर में जहां जहां आपको पेन देना है ना, वहां वहां आप आधार नंबर दे सकते हैं। अगर आपका लिंक है तो जहां जहां आपको पेन देना है वहां पे आप आधार दे सकते हैं, ऐसा गवर्नमेंट ने आपको परमिट किया है। एक और चीज, अगर मान लो आपके पास में, आपके पास में All People just pay attention, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, अगर आपके पास में पैन कार्ड नहीं है, आपके पास पैन कार्ड नहीं है, मैं जो बोल रहा हूं मेरे वर्ड्स पे ध्यान देना, you don't have the PAN card, but आपके पास आधार नंबर है, आपके पास पैन कार्ड नहीं है बट आपके पास आधार नंबर है, तो आप एक काम करिए, पैन कार्ड नहीं है आपके पास, you don't have the PAN card, जैसे मेरी मम्मा है, उनके पास पैन कार्ड नहीं है बट उनके पास आधार कार्ड है। अगर मम्मा कोई ऐसे ट्रांजैक्शन में एंटर करना चाहती है जहां पैन कार्ड लगता है, तो मम्मा को कुछ नहीं करना, वो आधार कार्ड दे देना है। डिपार्टमेंट ये मान लेगा कि मेरी मम्मी ने पैन कार्ड के लिए अप्लाई किया है और डिपार्टमेंट ऑटोमेटिकली मेरी मम्मी को पैन कार्ड अलॉट कर देगा। देखिए दो चीजें मैंने बोली, दो चीजें मैंने बोली, दोनों पे ध्यान देना। पहला पॉइंट मैंने ये बोला कि अगर मान लो आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड ऑलरेडी लिंक है, means already you have linked your PAN and Aadhaar, PAN Aadhaar already link है, तो जब पैन और आधार ऑलरेडी लिंक है तो आप पैन की जगह आधार दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है करके, ठीक है। दूसरा, आपके पास पैन कार्ड नहीं है, जैसे मेरी मम्मी के पास पैन कार्ड नहीं है, मम्मी ऐसे ट्रांजैक्शन में एंटर करना चाहती है जहां पैन की जरूरत है, तो मम्मा क्या करेगी पता है, मम्मा अपना आधार कार्ड दे देगी। तो जैसे ही मम्मी ने आधार कार्ड दिया, डिपार्टमेंट ये मान लेगा कि मेरी मम्मी ने पैन कार्ड के लिए अप्लाई किया है और मेरी मम्मी को विदाउट एनी डॉक्यूमेंटेशन ऑटोमेटिकली वो लोग क्या करेंगे, पैन कार्ड इशू कर देंगे। ऑटोमेटिकली वो लोग क्या करेंगे, पैन कार्ड है वो पैन कार्ड इशू कर लेंगे और मेरी मम्मी के पास पैन कार्ड आ जाएगा। You got my point और not? Yes. तो देखिए क्या लिखा, All People just pay attention, समझना। Every person who is required to intimate और कोट his pen, अगर उसका पेन कोट करना था, May quote his Aadhaar, वो पेन की जगह आधार कोट कर सकता है। कब? मैं दूसरा पॉइंट पहले पढ़ूँगा। Has been allotted a PAN, उसके पास ऑलरेडी पेन है, and has already linked Aadhaar and PAN, उसके पास ऑलरेडी पेन है और वो पेन आधार से लिंक हो चुका है। दूसरा, has not been allotted PAN, उसके पास पेन नहीं है, बट पजेस द आधार, उसके पास आधार है, and PAN will be allotted automatically by department without any documentation and fees. Department automatically उसको है वो पैन कार्ड दे देगा। अब एक और चीज समझना, यहाँ पे आगे पॉइंट नंबर 2 और डाला, वो क्या बोलता है कि every person entering into the prescribe transaction, government और ट्रांजैक्शन प्रिस्क्राइब करने वाली है फ्यूचर में, और ट्रांजैक्शन जब प्रिस्क्राइब करेगी, every person entering into prescribe transaction, जो ऊपर ट्रांजैक्शन दे रखे है वो तो है ही है, और भी ट्रांजैक्शन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, shall be required to authenticate the PAN and Aadhaar quoted. एक बात बताऊँ, आगे फ्यूचर में क्या होगा ना कि आपने जो पेन दिया है या आधार दिया है वो ऑथेंटिकेट भी करना पड़ेगा कि ये सही है या नहीं। लोग क्या करते हैं, गलत दे देते हैं पेन, किसी और का पेन दे देते हैं। मैं बैंक में कैश डिपॉजिट कराने गया, मैंने मेरे एम्प्लॉय का पेन दे दिया, किसी और का ही पेन दे देते थे। तो इन फ्यूचर में अब क्या होगा पता है, ऑथेंटिकेट होगा कि ये पेन सही है या नहीं करके, ठीक है, या आधार सही है या नहीं, और ये ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा। तो देखिए, every person entering into prescribe transaction shall be required to authenticate the PAN और आधार कोटेड, जो उसने कोट किया, कोट किया है वो ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा। And also every person receiving such document should ensure that PAN और Aadhaar is quoted on the document is authenticated. और जो वो डॉक्यूमेंट या ट्रांजैक्शन में जो एंटर हो रहा है वो आगे वाले पर्सन को भी चेक करना पड़ेगा कि भैया ये ऑथेंटिकेटेड पैन आधार है या नहीं है। एग्जाम्पल मैंने लिया, जैसे suppose mister BB paid insurance premium of 80,000 to LIC and BB submitted his PAN और Aadhaar, then BB required to authenticate that PAN और आधार belongs to him, के ये मेरा ही है, मैं उसको ऑथेंटिकेट पहले तो करूँगा। और उसके बाद in this case LIC also required to authenticate that PAN and Aadhaar belongs to the BB only. यहाँ पे वो भी ये ऑथेंटिकेट करेंगे कि ये पेन और आधार बीबी का ही है या नहीं। अगर मान लो दोनों में से कोई भी फेल होता है तो उसमें दस हजार रुपए का पेनल्टी है जो मैं आपको आगे पढ़ाने वाला हूं। तो देखिए अब यहाँ पे एक 272 बी का पेनल्टी आ गया, और ये पेनल्टी क्या बोलता है, penalty for failure to comply with section 139 A. 139 A is related to PAN. देखिए सबसे पहला, fails to comply with the section 139 A means आपका इनकम बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है और आपने मान लो पेन अप्लाई नहीं किया तो आपको दस हजार रुपए का पेनल्टी लगेगा। कितना? दस हजार का पेनल्टी। दूसरा, a person required to quote his PAN और Aadhaar in any document referred under section 139 A quotes a false number. अगर आपको कहीं पैन नंबर देना था, आधार नंबर देना था, आपने गलत नंबर दिया, अगर आपने गलत नंबर दिया आपको दस हजार रुपए का पेनल्टी। उसके बाद Person entering into prescribed transaction fails to authenticate PAN और आधार इन द डॉक्यूमेंट। आप ऑथेंटिकेट नहीं कर पाए, आप जो है वो पैन और आधार को ऑथेंटिकेट नहीं कर पाए, तो आपको दस हजार रुपया फॉर ईच डिफॉल्ट पेनल्टी। जो डॉक्यूमेंट में एंटर हो रहा है, जो ट्रांजैक्शन में एंटर हो रहा है, जैसे एलआईसी वाला एग्जांपल ऊपर देखा था, person receiving such document fails to ensure that PAN और Aadhaar quoted and fails to authenticated. वो इंश्योर नहीं कर पाया कि पैन आधार लिखा है या नहीं और पैन आधार ऑथेंटिकेट है या नहीं, वो इंश्योर नहीं कर पाई एलआईसी वगैरह, ठीक है, तो उसको भी दस हजार रुपए का ईच फेलियर पे पेनल्टी लग जाएगा। तो देखो चार पेनल्टी है। पहला, अगर मान लो आपने पैन के लिए अप्लाई नहीं किया, करना चाहिए था, तो आपका क्या होगा, दस हजार का पेनल्टी। अगर मान लो आपने कहीं पे कोई ट्रांजैक्शन में एंटर हो रहे थे, वहाँ गलत पेन डाल दिया करके, ठीक है, गलत पेन डाला, तो उस केस में दस हजार का पेनल्टी ये पहले से था। अब इन्होंने क्या बोला, आप जो पेन डालोगे या आधार डालोगे उसको ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा, आप ऑथेंटिकेट नहीं किए करके, ठीक है, इन फ्यूचर ऐसा हो सकता है authentication process and all, but अब आप ऑथेंटिकेट नहीं किए तो दस हजार का पेनल्टी। अगर आप जो रिसीव कर रहा है कोई ट्रांजैक्शन में डॉक्यूमेंट्स वगैरह और उसने दे-, आप ध्यान नहीं रखा पेन आधार डाला है या नहीं, ऑथेंटिकेटेड है या नहीं, तो उसको भी दस हजार रुपए का पेनल्टी है वो लग जाएगा। You got my point और नॉट? यस। चलिए अब एक सेक्शन है वन थर्टी नाइन बी करके, आज पढ़ना है या कल पढ़ना है? वन थर्टी नाइन बी आज पढ़ना है या कल पढ़ना है? सर आज तो छोड़ दो सर, आज पढ़ना है या कल पढ़ना है? चलिए वन थर्टी नाइन बी है वो कल पढ़ेंगे। कुछ होमवर्क क्वेश्चन लिखिए, कुछ होमवर्क क्वेश्चन लिखिए, कंपाइलर में आइए। बस करो सर थियरी और आपने इतना पढ़ा लिया आज आप। आ जाइए return filing assessment procedure, topic number twenty दे रखा है पेज नंबर थ्री फिफ्टी वन पे। Question number one homework, question number one homework, question number two homework, question number three homework, question number three homework, question number four homework, question number four के बाद question number eighteen homework, question number eighteen homework, question number twenty homework, Question number 32 homework, 32 homework, 33 homework, done. इतना आप करके आइए और जितना पढ़ाया उतना आप रिवाइज करके आइए। कल अपन इससे आगे कंटिन्यू करेंगे। Thanks a lot people, that's enough for today from my side.